Let's understand हम क्यों अपने गुड हैबिट को कंसिस्टेंट नहीं रख पाते। वेल, आपके सामने है एक डायग्राम जिसका नाम है three layers of behaviour change. पहला लेयर है आउटकम का। यहां पर हम खुद के रिजल्ट को बदलने की कोशिश करते हैं, जैसे कि अपने वेट को लूज करना या फिर नए नए चैंपियनशिप को जीतना। दूसरा लेयर है प्रोसेस का। यहां पर हम अपने हैबिट्स और सिस्टम को बदलने की कोशिश करते हैं, जैसे कि मेडिटेशन करने के तरह तरह के प्रैक्टिसेस या फिर जिम के लिए नए नए रूटीन्स। और तीसरा लेयर है हमारे आइडेंटिटी का। हम यहां पर खुद के बारे में क्या सोचते हैं उसको बदलने की कोशिश करते हैं। जेम्स क्लियर कहते हैं कि लोग हैबिट्स को इसलिए बदलना चाहते हैं क्योंकि वो अपने करंट रिजल्ट से डिससेटिस्फाइड है। इंस्टेड लोगों को आइडेंटिटी बेस्ड हैबिट पे फोकस करना चाहिए। सिंपल शब्दों में आपको पहले बिलीव करना होगा खुद पर, आपको वो फील करना होगा जो आप बनना चाहते हैं, और उसके बाद आप अपने हैबिट्स, सिस्टम, प्रोसेस को बदलने की कोशिश करें। रिजल्ट अपने आप आपको बेहतर मिल ही जाएंगे। वेल, अगर ये बात जेम्स साहब की अच्छी लगी।